नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sonvir Singh और स्वागत है आपका Sonvirtech यूट्यूब चैनल में। और इस वीडियो में मैं क्या बताने वाला हूं, आपने वीडियो का टाइटल और थंबनेल देखकर तो जाने लिया होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपके साथ एक प्रॉब्लम को शेयर करने वाला हूँ और इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी निकालने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है कि मेरी एक वेबसाइट है चौधरी अकेडमी। अब इस वेबसाइट को जैसे ही मैंने ओपन किया तो मेरे सामने ये वाला पेज आ गया, एरर वाला, यानी not found, this request, the requested URL was not found on this server. तो ये वाला पेज uh, आ रहा है। मैं कोई सा भी पेज ओपन कर रहा हूँ इस वेबसाइट का, ठीक है, तो मेरे सामने ये वाली प्रॉब्लम आ रही है। ओके, अब ये प्रॉब्लम आ क्यों रही है? क्योंकि आ, मुझे लगता है ऐसा, I am not sure, मुझे लगता है क्योंकि कल मैंने इसमें आ, बहुत सारे अपडेट्स आए थे, जैसे WordPress का अपडेट आया था, बहुत सारे प्लगइन्स को मैंने अपडेट किया था, बहुत सारे प्लगइन्स को अपडेट किया था और WordPress का नया वर्जन आया उसको मैंने अपडेट किया था। तो उस अपडेट के बाद इसमें ये प्रॉब्लम आ सकती है, हो सकता है 99% ये प्रॉब्लम अपडेट के बाद ही आती है, ठीक है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है? अभी क्या है कि जो WordPress का, आपको WordPress के अंदर लॉगिन होना है। तो जैसे ही मैं WordPress वाले पेज पे गया, WordPress का जो लॉगिन पेज रहता है यहाँ पे, जैसे ये है, ऊपर देखोगे कि चौधरी अकेडमी फलाना फलाना और ये X Y Z dash A B C D. तो बाई डिफॉल्ट क्या रहता है, डब्ल्यू पी, अभी मैंने चेंज कर रखा है। बाई डिफॉल्ट क्या रहता है मैं आपको बताता हूँ, बाई डिफॉल्ट रहता है डब्ल्यू पी एडमिन, ठीक है। जब भी आप WordPress लॉगिन करोगे डब्ल्यू पी एडमिन रहेगा, ओके। बट मैंने ये चेंज कर रखा है एक प्लगइन की मदद से, ठीक है। तो अब जैसे मैंने उस यूआरएल को टाइप किया तभी मेरे सामने ये प्रॉब्लम आ रही है। जैसे ही मैंने इसको लॉगिन करने की कोशिश की तो मेरे सामने सेम ये प्रॉब्लम आ रही है। तो फिर मैंने क्या किया, जो मेरा होस्टिंग है, जो मेरा सी पैनल है, मेरा गोडैडी का है, तो मैं अपने गोडैडी के सी पैनल में गया यहाँ पे, ओके। इसके बाद उस पर्टिकुलर डोमेन में गया, चौधरी अकेडमी में, इसको ओपन किया और फिर मैं डब्ल्यू पी कंटेंट के अंदर गया, फिर प्लगइन्स में मैं गया। जो प्लगइन ये काम करती है, यानी कि जो आपका जो लॉगिन यूआरएल उसको चेंज करती है, वो है यहाँ पे W P S hide login, ठीक है। यहाँ पे ये हो गई, इसको मैंने रीनेम कर दिया। और रीनेम करने के बाद अब आप इसको नॉर्मल डब्ल्यू पी जो बाय डिफॉल्ट लॉगिन यूआरएल होता है आप उससे एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी एक्सेस किया, ठीक है। तो ऑलरेडी यहाँ पे मैं लॉग ऑलरेडी लॉगिन हूँ, ओके, लॉगिन हूँ। इसके बाद करना है कि आपको इतना करने के बाद आपको जाना सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है परमालिंक से। तो मैं परमालिंक पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे, और परमालिंक में करने के बाद आपका जो सेटिंग होना चाहिए परमालिंक का, वो आपका पोस्ट नेम होना चाहिए। अगर पोस्ट नेम है, अगर आपका पोस्ट नेम है फिर भी हो रहा है, तो आपको कस्टम स्ट्रक्चर पर जाना है और आपको यहाँ पे सेव कर देना है, यहाँ पे ये सेव कर देना है। इसके बाद यहाँ पे अगर फिर भी यहाँ पे देखो ये वाला जो आ रहा है ना, ये परसेंटेज पोस्ट नेम फिर परसेंटेज है, अगर ये नहीं आ रहा तो आपको करना क्या है कि ये जो पोस्ट नेम है, मेरा माउस पॉइंटर देख सकते हो, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आ जाना चाहिए, जैसे आ जाएगा फिर आपको सेव चेंजेस कर देना चाहिए। इतना कर सकते हो, इसके बाद ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अगर ये सॉल्व नहीं होती है तो फिर आपको यूट्यूब पर जाके कोई दूसरे आपका मेथड देखना पड़ेगा। एक मेथड ही है, बट जो यहाँ पे ये प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम का जो कारण है वो इस एक प्रॉब्लम नहीं हो सकती, एक कारण नहीं हो सकता, और भी कोई कारण हो सकते हैं। बट बहुत सारे कारण के अंदर ये भी एक कारण है कि आपका जो परमा लिंक है वो आपका चेंज हो सकता है, तो इस वजह से आपका ये U R L not found वाला पेज है ये आ सकता है। तो ये मेरे पास ये एक सॉल्यूशन था, हो सकता है कि इस सॉल्यूशन से आपकी मदद हो जाए। अगर इससे आपकी मदद नहीं हो पाती है तो सॉरी दोस्तों, इसके लिए आपको फिर से यूट्यूब पर जाना है, आपको जो आपका होस्टिंग प्रोवाइडर है आप उससे बात कर सकते हो, वहाँ जाके इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। बट मेरे केसेस में 99% जो प्रॉब्लम आती है वो आपका परमा लिंक से ही आती है। ओके, तो आशा करता हूँ कि जो मैंने छोटा सा इन्फॉर्मेशन दिया आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ जाती है तो भाई वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो अभी देखो इसको मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो ये मेरा अभी काम कर रहा है। अब मैं किसी भी पेजेस को ओपन कर रहा हूँ, जैसे गूगल इनपुट टूल्स है, मैं इसको ओपन कर रहा हूँ तो आराम से ओपन हो रहा है, ठीक है, बट पहले नहीं हो रहा था। तो thank you for watching this video.